So hey guys welcome back to helping gamer so कैसे हो आप सभी लोग? हम लोग आज के फिर से नई वीडियो के साथ और आज की वीडियो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है क्योंकि गाइस फ्री फायर में एक new event आ चुका है जिसका नाम है the fourth anniversary party और इस इवेंट में आप लोग देख सकते हो आपको काफ़ी कमाल का कैरेक्टर बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है। इसके अलावा आप लोगों को काफ़ी कमाल का बंडल आपको स्क्रीन पर देखने के लिए मिल रहा है। ये बंडल भी आपको बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है। इसके अलावा आप लोगों को एक काफ़ी कमाल का सरबोर्ड बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है। पैरासूट आप लोगों को मिलने वाला है। बैकपैक आपको मिलने वाला है। लेकिन यहाँ पर जितना भी आपको छोटे छोटे इवेंट देखने के लिए मिल रहे हैं, ये सारे इवेंट को आप लोग किस तरीके से कंप्लीट कर सकते हो, किस तरीके से आपको रिवॉर्ड मिलेगा, किस तरीके से बंडल मिलेगा, किस तरीके से आपको करेक्टर मिलेगा, सारा डिटेल में आप लोगों को एकदम आसान तरीका में बताने वाला हूँ। आप लोग एकदम आसान तरीके में समझ जाओगे इस इवेंट के बारे में। तो अगर आप लोग इस इवेंट के बारे में जानना चाहते हो तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को पूरे एंड तक देखना है। तो चलो गाइस फटाफट कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट। ओके गाइस, सबसे पहले अगर आप लोग इस इवेंट के सेक्शन में आना चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, राइट के टॉप कॉर्नर पे आपको एक छोटा सा इवेंट का आइकन दिख रहा होगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे इस इवेंट के सेक्शन में चले आओगे। ओके सो गाइस यहाँ पर आप लोग देखो, यहाँ पर आपको छोटे छोटे आपको बहुत सारे इवेंट के आइकन दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, एक एक करके सारे इवेंट के बारे में आपको बताने वाला हूँ और सारा इवेंट एकदम ईजी है, आपको आसान तरीके में समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देखो लॉग इन रिवॉर्ड, जो हमारा पहला इवेंट है जिसका नाम है लॉग इन रिवॉर्ड, और इस इवेंट में आपको मिलने वाला एक काफी कमाल का कैरेक्टर बिल्कुल फ्री में, ठीक है। तो इस कैरेक्टर को लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 28 अगस्त, जी हाँ 28 अगस्त को फ्री फायर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको इस इवेंट के सेक्शन में आना है। आने के बाद आपको लॉगिन रिवॉर्ड पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्लेम करने का ऑप्शन मिल जाएगा। जस्ट क्लेम करके आप लोग ये फ्री में कैरेक्टर ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको पहले इवेंट के बारे में बता दिया हूँ जहां पर आपको कैरेक्टर मिलने वाला है। सेकेंड इवेंट का नाम है म्यूजिक पार्टी, जहां पर आप लोग फेडेड व्हील में क्लिक करोगे तो चले जाओगे और यहाँ पर स्पिन करके आप लोग ये गन की स्किन ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा थर्ड इवेंट है जिसका नाम है म्यूजिक पार्टी, यहाँ पर क्लिक करोगे तो ये फिलहाल ये इवेंट स्टार्ट नहीं हुआ है। तो जैसे ही ये इवेंट स्टार्ट हो जाता है तो इस पर मैं वीडियो बना करके मैं आप लोगों को दे दूंगा। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट करके रखना है ताकि जैसे ही मैं ये वीडियो बना करके अपलोड करूं वो आप लोग देख पाओगे, ठीक है। जो हमारा चौथा मिशन है जिसका नाम है memory album, और इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके यहाँ पर आप लोग देखो इस इवेंट में आपको मिलने वाली काफी कमाल का ग्रेनेड की स्किन बिल्कुल फ्री में, ठीक है। तो इसको लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करेक्टर के साथ सेल्फी लेना पड़ेगा। किस तरीके से करेक्टर के साथ सेल्फी ले सकते हो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस पर क्लिक करना पड़ेगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे के साइड में गो टू annoul party आपको देखने के लिए मिलेगा, जस्ट इस पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करना पड़ेगा, तो annoul party के लॉबी सेक्शन में चले जाओगे। सो गाइस यहाँ पर अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सेल्फी लेना है। किस तरीके से लेना है, यहाँ पर मान के चलो ये करेक्टर है तो इस करेक्टर के सामने जाना है और इस पर क्लिक करना है और ये सेल्फी ले लेना है, ठीक है, इस टाइप का, ठीक है। तो जितना भी करेक्टर आपको यहाँ पर लॉबी सेक्शन में आपको देखने के लिए मिल रहा है, सारे करेक्टर के सामने जाओ और सारे करेक्टर के साथ सेल्फी ले लो। तो यहाँ पर देखो ये करेक्टर है तो इसके साथ फटाफट हम लोग सेल्फी ले लेंगे। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो हम लोगों ने यहाँ पर दो करेक्टर के साथ सेल्फी ले चुके हैं और भी करेक्टर जो भी मिल रहा है उसके साथ फटाफट सेल्फी ले लेते हैं। तो और भी करेक्टर कहाँ पे है, ओके ओके गाइस फटाफट खोजते हैं। सो गाइस एक करेक्टर यहाँ पर है कैपेला, तो इसके साथ भी फटाफट सेल्फी ले लेते हैं। इस पर क्लिक करेंगे और फटाफट इसके साथ सेल्फी ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सेल्फी अच्छी तरीके से नहीं आई है तो अच्छे तरीके से हम लोग ले लेते हैं। ओके तो यहाँ पर सेल्फी अच्छे तरीके से आ चुकी है। तो इस करेक्टर के साथ भी सेल्फी हो चुका है और यहाँ पर हयातो है तो इसके साथ भी हम लोग ले लेते हैं। तो यहाँ पर इसके साथ भी सेल्फी हो चुका है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, लॉबी सेक्शन में आना है, आपको चार अलग अलग करेक्टर आपको देखने के लिए मिलेगा, चारों करेक्टर के साथ सेल्फी ले लेना है, ठीक है। सेल्फी लेने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर से निकल जाना है। तो यहाँ मैं फटाफट निकल जाता हूँ और यहाँ पर आप लोग देखो गाइस, यहाँ पर मैं आपको इवेंट के सेक्शन में जाकर के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर memory album में जाएंगे। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देखो, यहाँ पर चार अलग अलग करेक्टर के साथ हम लोग ने सेल्फी ले चुके हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से आपको क्या करना है, पर डे आपको लॉबी सेक्शन में जाना है, चार करेक्टर आपको अलग अलग देखने के लिए मिलेगा। तो लॉबी सेक्शन में जाकर के आप लोग सेल्फी लो। अगर आप लोग पंद्रह सेल्फी ले लोगे पंद्रह अलग अलग करेक्टर के साथ, तो यहाँ पर ये सारा रिवॉर्ड आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर फिलहाल मैं चार करेक्टर के साथ ले लिया हूँ और यहाँ पर जो मेरा पहला मिशन था, पहला बॉक्स है, वो ओपन हो चुका है। तो फटाफट ओपन करके हम लोग डायमंड का वाउचर ले सकते हैं, सॉरी गोल्ड का वाउचर हम लोग ले सकते हैं। तो उसी तरीके से memory album में क्या करना है, आपको पंद्रह अलग अलग करेक्टर के साथ सेल्फी लेना है लॉबी सेक्शन में जाकर के, ठीक है। तो इस इवेंट के बारे में आपको अच्छी तरीके से बता चुका हूं। अब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट इवेंट के बारे में, जिसका नाम है anniversary quiz, ठीक है। तो जस्ट इस पर आपको क्लिक करना है और इस इवेंट में आपको क्या किया जाएगा, आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। आप लोगों से क्वेश्चन पर डे पूछा जाएगा। तो पर डे आपको इस इवेंट में आना है और हर दिन जवाब देना है और पांचवा दिन में आपको ये सारा रिवॉर्ड मिल जाएगा। अगर सारा आंसर अगर आप लोग सही सही दे दोगे तो सारा रिवॉर्ड यहाँ पर से आप लोग ले सकते हो, ठीक है। तो आज का जो आंसर है वो चौथा नंबर पे है, तो इस पर आपको क्लिक करके सबमिट कर देना है और ये आंसर सही हो जाएगा और आपको कुछ ना कुछ रिवॉर्ड भी मिल जाएगा, ठीक है। तो जस्ट इस पर जैसे क्लिक करोगे आपको डायमंड को सॉरी गोल्ड का वाउचर मिल जाएगा। तो यहाँ पर पर डे आना है, पर डे मिशन कंप्लीट करना है, सॉरी मिशन कंप्लीट नहीं करना है, पर डे यहाँ पर आंसर देना है और अगर आप लोग पांच आंसर सही सही दे दोगे तो यहाँ पर आपको सारा रिवॉर्ड मिल जाएगा। तो anniversary quiz के बारे में आपको अच्छे तरीके से बता चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पर जो हमारा छठा इवेंट है जिसका नाम है daily mission, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर पर डे आना है, पर डे आप लोगों को मिशन दिया जाएगा और उस मिशन को कंप्लीट करना है। जब मिशन को कंप्लीट करोगे तो आपको ये टोकन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मिशन किस टाइप का होने वाला है। तो आज का मिशन है गेम को लॉगिन करना है। जैसे आप लोग गेम को ओपन करोगे तो पहला मिशन कंप्लीट हो जाएगा। एक बार रैंक या फिर क्लासिक खेलोगे तो दूसरा मिशन कंप्लीट हो जाएगा। थर्ड मिशन क्या है कि आपको दो सौ का डैमेज देना कोई भी क्लासिक या फिर रैंक मोड में, तो यहाँ पर थर्ड में मिशन कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन गाइस यहाँ पर जो चौथा मिशन है इसको कंप्लीट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, annoul party के सेक्शन में जाकर के कैरेक्टर के के साथ एक सेल्फी लेना पड़ेगा। तो फटाफट हम लोग क्या करते हैं, गो टू annoul party पे क्लिक करते हैं और स्टार्ट करते हैं और कैरेक्टर के के साथ सेल्फी लेते हैं, ठीक है। जैसे आप लोग कैरेक्टर के के साथ सेल्फी ले लोगे आपका ये मिशन कंप्लीट हो जाएगा। तो फटाफट यहाँ पर हम लोग देखते हैं हमारा के कैरेक्टर कौन सा साइड में और उसके साथ फटाफट एक सेल्फी ले लेते हैं, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर आप लोग देखो, यहाँ पर इस सेक्शन में कैरेक्टर के नहीं आया है, तो इसके लिए मेरे को फिर से गेम को स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इस कैरेक्टर के साथ सेल्फी ले लेते हैं ताकि के कैरेक्टर आ जाए। तो ये कैरेक्टर के साथ सेल्फी ले चुके हैं। अब हमको क्या करना पड़ेगा, गेम को फिर से बाहर निकलना पड़ेगा। तो गाइज आपको क्या करना है, एग्जिट टू लॉबी पे क्लिक कर देना है, क्योंकि फर्स्ट बार आओगे तो हो सकता है आपको के कैरेक्टर ना मिले, तो फिर से आपको इसी लॉबी के सेक्शन में आना है, ठीक है। स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर हम लोग देखते हैं के कैरेक्टर कौन सा साइड में आया है या फिर नहीं आया है। तो इस बार के कैरेक्टर आ चुका है, तो चलो गाइस फटाफट इसके साथ सेल्फी ले लेते हैं और जैसे आप लोग सेल्फी लोगे आपका ये मिशन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा के कैरेक्टर यहाँ पर आ चुका है और ये रहा हमारा सेल्फी तो ये हमारा सेल्फी भी हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से निकलना है बाहर, ठीक है। जैसे यहाँ पर से बाहर निकलोगे तो आपका ये मिशन कंप्लीट हो जाएगा और आपको पाँच टोकन मिलेगा। तो कहते यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हमारा चौथा मिशन कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर मेरे को ये टोकन भी मिल चुका है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि चौथा मिशन किस तरीके से कंप्लीट करना है। अब आप लोग मिशन कंप्लीट करोगे तो आपको ये टोकन मिलेगा पर डे, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल मेरे पास दस टोकन हो चुका है। अब इस टोकन का क्या यूज़ है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। तो यहाँ पर जो हमारा सतमा इवेंट है जिसका नाम है memory jigsaw, तो इस इवेंट का डिटेल बताने से पहले मैं आप लोगों को fragment royal के बारे में बताऊंगा। अगर आप लोगों को मैं इस इवेंट के बारे में बताऊंगा तभी आपको इस इवेंट के बारे में समझ में आएगा, ठीक है। तो फटाफट हम लोग fragment royal के इवेंट के सेक्शन में चलते हैं। सो गाइस यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर आपको स्पिन करना पड़ता है। जब स्पिन करोगे ना तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करके देख सकते हो। यहाँ पर आप लोग देखो, यहाँ पर आपको चार तरह का बॉक्स मिलेगा और अगर आप लोगों को गोल्डन बॉक्स मिलता है तो उससे आपको सरबोर्ड मिल जाएगा। अगर आप लोगों को ये पर्पल वाला बॉक्स मिलेगा तो आपको वेपन और वाउचर, डायमंड का वाउचर मिलेगा। अगर आप लोग ब्लू वाला बॉक्स मिलेगा तो उससे आपको ये चार टाइप का टोकन मिलेगा। इस टोकन का क्या यूज है वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, ठीक है। पहली बात तो आपको इस टोकन को यूज करके आपको यहाँ पर स्पिन करना है। स्पिन करने के बाद आपको ये बॉक्स मिलेगा और उस बॉक्स से आपको ये सारा रिवॉर्ड मिलेगा, ठीक है। तो चलो फटाफट यहाँ पर स्पिन करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग फाइव स्पिन करेंगे फाइव टोकन को यूज करके, ठीक है। और यहाँ पर हम लोगों को कुछ बॉक्स मिला है ब्लू वाला और इससे हम लोगों को टोकन वगैरह मिला है, ठीक है। ओके पे क्लिक करेंगे, फिर से हम लोग फाइव स्पिन करेंगे। सो let's see guys इस बार क्या होने वाला है और इस बार फिर से हम लोगों को ब्लू टोकन मिला है और यहाँ पर कुछ टोकन वगैरह मिला है, ठीक है। तो ओके पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, मिशन कंप्लीट करना है। मिशन कंप्लीट करने के बाद आपको ये टोकन मिलेगा और इस टोकन को यूज करके स्पिन कर सकते हो और जब स्पिन करोगे तो आपको ये बॉक्स मिलेगा और इस बॉक्स को ओपन करके आप लोग ये सारा रिवॉर्ड ले सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि अगर आप लोग ओपन करोगे तो आपको ये चार टाइप का टोकन भी मिलेगा। तो इस टोकन का क्या यूज है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इस टोकन का यूज है memory jigsaw इवेंट में। तो इस पर आपको क्लिक करके जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आप लोग देखोगे, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको छोटे छोटे जिक्सा को कंप्लीट करना है। किस तरीके से करना है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देखोगे यहाँ पर 48 जिक्सा को अगर आप लोग कंप्लीट कर दोगे तो आपको ये सारा रिवॉर्ड मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग लेफ्ट साइड में देखो, यहाँ पर आपको छोटे छोटे बॉक्स देखने के लिए मिल रहे होंगे और इस बॉक्स से आप लोगों को बंडल वगैरह मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे के साइड में देखो, यहाँ पर ग्रीन टोकन मेरे पास दो है, ब्लू टोकन मेरे पास जीरो है और यहाँ पर मेरे पास पर्पल वाला एक टोकन है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग नीचे के साइड में देख के पता लगा सकते हो कि आपको कौन सा टोकन कितना है, ठीक है। तो अगर आप लोग ग्रीन टोकन है तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ग्रीन वाला इस तरीके के बबल टाइप का शो करने लगेगा और लिखा रहेगा टैप टू यूज फ्रेगमेंट। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका एक जिक्सा आ जाएगा। फिर से आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोग देखो दो जिक्सा आ जाएगा। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, वहां पर जाकर के स्पिन करना है और इस टाइप का आपको टोकन मिलेगा और टोकन जब मिलेगा तो आपको ये पूरा जिक्सा को कंप्लीट करना है, यहाँ पर जितना भी आपको खाली दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास ग्रीन जो टोकन है वो जीरो हो चुका है, तो यहाँ पर ग्रीन वाला आप जिक्सा हम लोग कंप्लीट नहीं कर सकते और ब्लू वाला यहाँ पर जीरो जिक्सा है तो यहाँ पर इसको भी हम लोग कंप्लीट नहीं कर सकते। मेरे पास पर्पल वाला एक है तो इस पर क्लिक करके हम लोग एक जिक्सा को कंप्लीट कर सकते हैं, तो एक जिक्सा इसमें आ चुका है, ठीक है।
और यहाँ पर मेरे पास येलो वाला दो जिक्सा है तो इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करेंगे तो एक जिक्सा आ चुका है और ये हमारा दो जिक्सा आ चुका है, यहाँ पर आप लोग देखो, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको fragment royal में जाना है और रॉयल में जाने के बाद आपको स्पिन करना है। स्पिन करने के लिए आपको ये टोकन का यूज़ होगा। जब इसे स्पिन कर लोगे तो आपको ये ये चार टाइप का टोकन मिलेगा और जब ये चार टाइप का टोकन मिलेगा तो आपको memory jigsaw इवेंट के सेक्शन में जाना है और यहाँ पर आप लोगों को जिक्सा को कंप्लीट करना है। जैसे आप लोग जिक्सा को कंप्लीट करोगे, अगर फोर्टी जिक्सा को कंप्लीट कर लोगे तो आपको ये सारा बॉक्स मिल जाएगा और बॉक्स को ओपन करके ये बंडल वगैरह ले सकते हो, ठीक है। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर आप लोग रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हो कि भाई मेरे पास ग्रीन वाला टोकन नहीं है, अपने फ्रेंड से मांग सकते हो। किस तरीके से मांगना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपको दो टाइप का ऑप्शन मिलेगा, एक गिफ्ट का एक रिक्वेस्ट का। रिक्वेस्ट वाले पे क्लिक करना है और अगर आपको ये ब्लू चाहिए या फिर ये पर्पल वाला चाहिए या फिर ग्रीन वाला चाहिए उसको सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद अपने फ्रेंड को रिक्वेस्ट कीजिए इस टाइप से, इस टाइप से रिक्वेस्ट करते जाना है आपको सारे फ्रेंड को, ठीक है। जिसके पास भी एक्स्ट्रा टोकन होगा वो आपको दे देगा, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास बहुत सारे टोकन है, अपने फ्रेंड को गिफ्ट करना चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, गिफ्ट वाले सेक्शन में जाना है और अपने फ्रेंड को अगर ब्लू टोकन गिफ्ट करना चाहते हो या फिर पर्पल वाला, उसको सेलेक्ट कर लेना है और गिफ्ट वाले पे आइकन पे क्लिक करना है, उसको गिफ्ट चला जाएगा, ठीक है। तो किस तरीके से आपको टोकन दे भी सकते हो और ले सकते हो वो भी मैं आपको बता दिया हूँ और memory jigsaw के बारे में अच्छी तरीके से समझ में भी आ गया होगा। सो, अब मैं क्या करने वाला हूँ, फिर से थोड़ा सा मैं आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताया था लॉगिन रिवॉर्ड में जहाँ पर आपको ये करेक्टर मिलने वाला है, इसको कर लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 28 अगस्त को फ्री फायर को आपको लॉगिन करना है और क्लेम करके ये ले सकते हो, ठीक है। सेकेंड इवेंट का नाम है म्यूजिक पार्टी, जहाँ पर आपको स्पिन करके ये गन की स्किन मिलने वाली है फेडेड व्हील में, ठीक है। थर्ड इवेंट का नाम है म्यूजिक पार्टी, जहाँ पर आपको फिर की स्किन मिलने वाली है और ये इवेंट स्टार्ट नहीं हुई है, स्टार्ट होगी मैं वीडियो बना करके आपको दे दूंगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना है और हाँ मेरे भाई वीडियो को भी लाइक करके अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा, आपका भाई का मेहनत है, थोड़ा सा तो हेल्प करना बनता है, तो फटाफट लाइक करके वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। और इसके अलावा जो हमारा चौथा इवेंट है जिसका नाम है memory album, जहां पर आप लोगों को क्या करना है, पर डे यहाँ पर सेल्फी लेना है और पंद्रह सेल्फी अगर आप लोग अलग अलग कैरेक्टर के साथ ले लोगे तो ये बॉक्स मिल जाएगा और इससे आप लोग ग्रेनेड की स्किन ले सकते हो, ठीक है। इसके अलावा जो हमारा पांचवा इवेंट है जिसका नाम है anniversary quiz, जहां पर आप लोगों से पर डे क्वेश्चन पूछा जाएगा, पर डे सवाल किया जाएगा, पर डे आपको सही सही आंसर देना है। अगर आप लोग पांच आंसर सही दे दोगे आपको ये पैरासूट भी मिल जाएगा और आपको ये पिन करने वाला भी मिल जाएगा। अगर आप लोग चाहते हो कि पर डे आप लोगों को आंसर सही सही बताया जाए वीडियो बना करके, तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट करके रखना है ताकि वो वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा आप लोग देख पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर anniversary quiz के बारे में आपको बता दिया हूँ। अब यहाँ पर जो हमारा छठा इवेंट है जिसका नाम है daily mission, इस इवेंट में क्या करना है, यहाँ पर मिशन कंप्लीट करना है। मिशन जब कंप्लीट करोगे तो आपको ये टाइप का टोकन मिलेगा और इस टाइप के टोकन को यूज क्या करना है, fragment royal में जाना है। fragment royal पे जाओगे तो इस टोकन को यूज करके यहाँ पर स्पिन कर सकते हो। जब स्पिन करोगे तो आपको ये टाइप का बॉक्स मिलेगा, उस बॉक्स से आप लोग और सरबोर्ड ले सकते हो, वेपन और वोचर ले सकते हो। लेकिन यहाँ पर आपको चार टाइप का टोकन भी मिलेगा जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। ये चार टाइप का टोकन मिलेगा, इसका क्या यूज़ है, आपको memory jigsaw में जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको अलग अलग टाइप का जिक्सा देखने के लिए मिलेगा। आप इस टोकन को यूज़ करके जिक्सा को कंप्लीट कीजिए। अगर आप लोग 48 जिक्सा को कंप्लीट कर लेते हो आपको ये सारा बॉक्स मिल जाएगा और इस बॉक्स में आपको बंडल रखा गया है, तो आप लोग बंडल वगैरह भी ले सकते हो। इसके अलावा गिफ्ट और रिक्वेस्ट करने का ऑप्शन है, रिक्वेस्ट करके अपने फ्रेंड से टोकन मांग सकते हो और गिफ्ट करके अपने फ्रेंड को टोकन दे सकते हो। तो मेरे हिसाब से मैं आप लोगों को 4th anniversary event के बारे में एकदम अच्छी तरीके से समझा दिया हूँ। कोई भी डाउट रह गया कि भाई ये चीज़ मेरे को समझ में नहीं आया, कमेंट करके पूछिए, आपका भाई एकदम अच्छी तरीके से समझाएगा कमेंट बॉक्स में भी। तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।